भाई साहब आज हमारे पास इतना ज़बरदस्त पैकेज आया ना, मैं तुम्हें बस क्या बताऊँ। देखो, हमारे चैनल पे सारे हेडफोन, गेमिंग कंसोल हम रिव्यू करते रहते हैं। आज ये जो आइटम है ना, ये ऑन कैमरा खोलने वाला हूँ। ये पैंतीस हज़ार का हेडफोन है। मैं अमेज़न पे सर्च कर रहा था, मैंने कहा ऐसा क्या आ जाएगा, मतलब गेमिंग हेडफोन कितना ही महँगा होगा। तो मुझे ये वाला हेडफोन मिला सबसे महँगा, गेमिंग वाला स्पेसिफिकली। अब ये मत बोलना एप्पल वाला हेडफोन तुम साठ हज़ार का मंगा लेते, नहीं, गेमिंग वाला। तो ये अब हम ऑन कैमरा खोल लेंगे और देखेंगे मतलब कैसा है कैसा नहीं है। बाकी तो रिव्यू तो फिर हम टेस्टिंग वेस्टिंग करके एकदम मस्त। आ जाओ, आजा बस फटाफट जल्दी जल्दी कैमरा ऑन कर ले। ओहो, इसमें से इतनी बढ़िया खुशबू आती है ना। ओह भाई कितना भारी है ये। ये हमारा SteelSeries का Arctis Pro wireless headphone है। कितना गंदा भेजा देखिए उन्होंने। सही बात है, पैंतीस हजार रुपया खरी, खरीदेगा कौन। <laughs> और ये जो हेडफोन है वैसे कंसोल वंसोल के लिए उन्होंने मेंशन किया हुआ है। मैं कंसोल के लिए सर्च कर रहा था हेडफोन, तभी मुझे मिला। लेकिन ये ना सारे प्लेटफॉर्म पर चल जाता है, वो तो बाकी हम देखेंगे वीडियो में आगे। तो भाई इसे खोलने के लिए हथियार की जरूरत होगी, इसके लिए स्पेशल हथियार मंगाया मैंने। इसके लिए तो मैं हथियार भी नया लेके आया हूँ। महंगी महंगी अनबॉक्सिंग, महंगा महंगा चक्कू। खुल सके अभी खुलने का लॉक लग गया। क्या क्या कहते हैं? खुल जा भाई, मैं गलत खोल रहा हूँ क्या? अच्छा हाँ, इधर से भी तो खुलेगा। तो भाई फाइनल घड़ी आ गई है, आ गई है। अरे खुल जा यार जल्दी। ओ एक तो भाई हेडफोन निकल गया यहाँ पे भाई, लेकिन लग तो है सर भाई तगड़ी चीज। माइक वाइक निकल रहे हैं यहाँ से। ये क्या है साथ में? हो set top box, dish TV. भाई इसके साथ एक पूरा अलग से कंसोल दे रखा भाई, डॉल्बी ऑडियो का SteelSeries, और यहाँ पे रेगुलेटर वेगुलेटर लगे हुए हैं। और क्या क्या है? सस्ते नशे और एक्सेसरीज। भाई साहब एक्सेसरीज है, ये पूरी दुकान है। एक तो मोटी मोटी दो पुस्तक भाई, ये तो पढ़नी पड़ेगी कि अब तक क्या क्या कुछ मिस ना कर दूं मैं। और एक यहाँ हमारी usp केबल मिल जाएगी, एक यहाँ पे और, और अजीब सी केबल है, पता नहीं कौन सा पोर्ट है ये। और एक माइक्रो usp केबल, अरे टाइप सी दो भाई, पैंतीस हजार रुपए खर्चे हैं। और एक ये कुछ यहाँ पे हमारा मुझे लगता है इसको चलाने के लिए होगी है। और वही बैटरी भी है, Nokia B L five C, Nokia ग्यारह सौ वाली बैटरी। एक हमारी ऑप्टिकल वाली ऑडियो केबल भी है इसके अंदर। एक ही हमारा विंड मफ है। क्या ये एक्सपीरियंस होगा? पैंतीस हजार रुपए।
पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार में कह रहे म्यूजिक नहीं मिलेगा ठीक।
कुछ ऐसा कुछ मुझे तो स्पेशल फील नहीं हुआ। एक बार तो सुन के देख, कुछ अपना ओपिनियन दो सर।
Just as normal headphones under ten thousand rupees.
Initially मैं आपको एक चीज बता दूं, गाने अगर सुनने हैं तो बिल्कुल ऐसा है जैसे अंडर टेन thousand वाली आवाज मान लो। अब इसमें पैंतीस हजार का क्या क्या है जो इसके मतलब डब्बी डुब्बी और पता नहीं क्या क्या दे दिया इन्होंने दुनिया भर का सामान। होपफुली भाई वो जस्टिफाई करे इसके प्राइस को, नहीं करेगा तो हमारे तो लग गए, तुम्हारे नहीं लगने दूंगा। अगर तुम्हारा मन बना इसको लेने का तो चलो आओ टेस्टिंग करते हैं।
Battle Royale.
इस हेडफोन को टेस्ट करते हुए मेरे को लगभग एक महीना हो चुका है, मतलब मैंने ही नहीं, मेरी टीम में सब लोगों ने टेस्ट किया, ये सबसे ज्यादा वाला था।
उसमें मैं भी एक था।
<laughs> तो सीन ऐसा है इस हेडफोन का, एक महीने पहले जो हमने इसकी अनबॉक्सिंग करी, जो आपने देखी अभी पहले, उसमें मैंने इनिशियली सुन के ऐसी बता दिया था कि हाँ भाई क्या है क्या नहीं है, बट पैंतीस हजार का हेडफोन है और पैंतीस हजार में जो फीचर्स है, कसम से आपने मतलब वीडियो की लेंथ से पता लग गया होगा कि क्या कुछ होने वाला है। मतलब स्किप मत करना कोई पार्ट, सीरियसली कुछ डिफरेंट है, कुछ नेक्स्ट लेवल है, जो सारा इस वीडियो में कवर करेंगे। अब इतना महँगा हेडफोन खरीदने के आपके माइंड में ख्याल आया होगा, चलो हेडफोन ना भी, कोई भी चीज आपको लाइफ में खरीद, कोई भी गैजेट जो आप मेरी वीडियोस में देखते हो तो उसके लिए चाहिए पैसा। पैसे कमाने के लिए करनी होती है भाई साहब इन्वेस्टमेंट या ट्रेडिंग कुछ भी। और जितने भी नए इन्वेस्टर और ट्रेडर होते हैं ना, उनके लिए समझना बड़ा मुश्किल है। उनको सबको ये लगता है शेयर मार्केट जो है ना नसीब का खेल है। अब नए इन्वेस्टर होते हैं, अपने दोस्तों रिलेटिव से पूछ के कर देते हैं इन्वेस्टमेंट शेयर मार्केट में, उसके चलते फिर हो जाता है नुकसान मोटा। बिना नॉलेज के शेयर मार्केट में इन्वेस्ट करना हमेशा रिस्की होता है। अगर आपको भी अपनी मेहनत की कमाई को शेयर मार्केट में लगाना है तो आपको एक फाइनेंशियल एक्सपर्ट लगेगा जो मतलब आपको पूरी गाइडेंस देगा। अब जो फाइनेंशियल एक्सपर्ट है ना, वो आपकी रिस्क टेकिंग एबिलिटी के हिसाब से आपको ऑप्शंस देगा कि आपको कहां पे इन्वेस्ट करना है। अब बिना नॉलेज के किसी एरे गहरे इंसान से एडवाइस ले लोगे फिर इन्वेस्टमेंट कर दोगे, उससे बेटर है कि फाइनेंशियल एक्सपर्ट से एडवाइस लो। यस, यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ Motilal Oswal ऐप के बारे में। Motilal Oswal से जुड़ने पर आपको एक फाइनेंशियल एडवाइजर मिलेगा जो आपके इन्वेस्टमेंट और ट्रेडिंग से रिलेटेड हर क्वेश्चन का आंसर करेगा। और इतना ही नहीं, आपको इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड गाइडेंस भी देगा। अब ट्रेडिंग और इन्वेस्टमेंट करने से पहले सबसे पहले क्या चाहिए? एक Demat Account. और Motilal Oswal से जुड़ने के बाद आपको इस चीज की भी टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इनको 30 प्लस ईयर्स का एक्सपीरियंस है और साथ में 50 लाख प्लस कस्टमर्स हैं इनके। Motilal Oswal से जुड़ने में मिलता है आपको बहुत से बेनिफिट, जैसे एक फ्री Demat Account मिलेगा शुरू में, और साथ में पहले एक साल तक कोई मेंटेनेंस चार्ज नहीं है, और फ्लैट ब्रोकरेज मिलेगी ट्वेंटी रुपीज पर लॉट। और Demat Account खोलने के लिए पैन कार्ड, आधार कार्ड और बैंक प्रूफ लगेगा, और साथ ही में इनकी एप्लीकेशन के थ्रू आपको स्टॉक रिकमेंडेशंस भी मिलेंगी। और Motilal Oswal से जुड़ते आपको एक welcome basket दिया जाएगा जो इनके एआई बेस्ड टूल्स हैं, और साथ में ब्रोकरेज रिवर्सल भी मिलेगा। ये प्लेटफॉर्म बिल्कुल सेफ एंड सिक्योर है। आप अपने मोबाइल फोन की ऐप से या इवन एक फोन कॉल से भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। तो सोच क्या रहे हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां पे क्लिक करो, अपना सिटी और फोन नंबर डालो और अपना Demat Account अभी ओपन करो। सबसे पहले बिल्ड एंड डिजाइन से शुरुआत कर लेते हैं। देखो सबसे पहली चीज, एक तो हेडफोन ये हैवी है, इसका जो वेट है हमारा यहाँ पे वो 375 ग्राम्स के अप्रॉक्स है। यूजुअली 250 ग्राम्स 280 ग्राम्स एक सही वेट माना जाता है, उससे 100 ग्राम ऊपर है। बट एक चीज मैं साथ साथ बताऊंगा कि जो इसका कंफर्ट है ना, उससे पता ही नहीं लगता है हैवी है। बहुत बढ़िया कुशन है इसके, एकदम कुछ अलग ही लेवल के कुशन लगा रखे हैं इसके अंदर। पोले भी बहुत बढ़िया है और जो टेक्सचर है ना कुशन का वो भी क्लॉथ टाइप का है। और जो इनके कुशंस को नाम दिया है वो एयर वेव कुशंस है, मतलब आप लॉन्ग टर्म में यूज करते रहोगे तो कुछ पसीने वसीने वाला सीन ऐसा कुछ नहीं होगा, कुछ ऐसे मतलब आपको इरिटेशन नहीं होगी। जो एयर फ्लो वगैरह है ना वो बढ़िया रहता है एकदम। एंड यहाँ पे जो हमारा हेडबैंड है वो भी यहाँ पे कुछ डिफरेंट है, स्ट्रेचेबल टाइप का है। और ये हेडबैंड ना आप एडजस्ट भी कर सकते हैं इसका, यहाँ पे रिमूव करके अपने हेड के हिसाब से जितना लूज आपको रखना उतना लूज रख सकते हैं। जो प्लास्टिक की क्वालिटी है वो बहुत जबरदस्त है, एकदम प्रीमियम क्वालिटी का प्लास्टिक यूज किया हुआ है। ऊपर से हमारे को यहाँ से भी प्लास्टिक मिलता है। एंड ये वाला जो हेडबैंड का एरिया है ये हमारा प्योरली मेटल में मिल जाता है। और ये जो इसकी SteelSeries की साइड्स है ना, ये डिटैचेबल वाली मिलती है हमारे को। और ये डिटैचेबल का सीन क्या है, इनकी वेबसाइट पे इनकी एक्सेसरीज मिलती है इन हेडफोन की सेपरेट। आपको कोई और हिसाब की अटैचमेंट लगानी हो तो वो इनकी वेबसाइट से ऑर्डर कर सकते हो।
महँगे मसाले, महँगे कस्टमाइजेशन। और ये जो राइट साइड वाला हमारा कैप है, इसके नीचे हमारी बैटरी मिल जाएगी। वही जो मैं आपको शुरू में बॉक्स में दिखाई थी बैटरी नोकिया वाली, ये बेसिकली बैटरी से चलता है और ये रिचार्जेबल बैटरीज हैं। और इसके साथ दो बैटरीज आई है हमारी, एक हेडफोन में लगी हुई है, एक सेपरेट है। और वो बैटरी सेपरेटली इसके dack में रहती है, यहाँ से आप बैटरी निकाल सकते हो और दूसरी यहाँ पे इंस्टेंटली लगा सकते हो। तो आपका बैटरी बैकअप का कोई चक्कर ही नहीं होगा, एक हमेशा चार्ज होती रहती है dack में रह के और एक आपकी आप यूज करते रहोगे। और बाकी बटन बटन की बात कर लेते हैं, यहाँ पे माइक म्यूट अनम्यूट का बटन मिल जाएगा, एक इन्फाइनाइट स्क्रोलिंग का आपको वॉल्यूम व्हील मिल जाता है। और इस वाले स्लॉट के थ्रू इसके साथ आई हुई ऑक्स केबल हम कनेक्ट कर सकते हैं। और किसी भी स्मार्टफोन के साथ कनेक्ट करना हो या एक्सबॉक्स के रिमोट के साथ कनेक्ट करना हो तो हम 3.5 mm जैक के थ्रू हेडफोन को यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे आपको ऑक्स इनपुट मिल जाता है और यहाँ पे माइक्रो usp केबल है, ये भी कनेक्शन और चार्जिंग वगैरह के लिए। और ये हमारा माइक्रोफोन निकल जाएगा यहाँ से। एंड यहाँ पे हमारे को दो बटन मिलते हैं, एक bluetooth वाला, एक पावर ऑन वाला। अब ये bluetooth पावर ऑन का सीन क्या है, आप इसको bluetooth मोड पे भी कनेक्ट कर सकते हो और पावर ऑन करोगे तो ये डायरेक्टली dack से तो कनेक्ट हो जाएगा, जो इसकी ये वाली dack है सेटअप बॉक्स का बता रहा था ना मैं आपको। तो इसमें सबसे बेस्ट सीन पता है क्या है, कनेक्टिविटी के मामले में bluetooth से आप अपने फोन से कनेक्ट कर लो और dack से अपने आप कनेक्ट हो जाता है। तो उसके बाद आराम से मान लो आप गेमिंग कर रहे हो, आपके फोन पे फोन बजता है तो आप फोन से फोन भी उठा के इससे बात कर सकते हो और उधर आपके PC से भी ये कनेक्टेड रहेगा, तो डुअल कनेक्टिविटी आपको इसके अंदर मिलती है। एंड जो ये वाला ऑक्स पोर्ट है ना इसका, इसको आप डायरेक्टली फोन के थ्रू किसी भी ऑक्स वाले फोन से कनेक्ट करना हो या PC में कनेक्ट करना हो वायर्ड मेथड से, वो भी कर सकते हो। दूसरा आप इससे शेयरिंग भी कर सकते हो, आप दूसरा हेडफोन इसमें लगाओ ऑक्स वाला, तो जो इसके अंदर आपका प्ले होगा जिस भी डिवाइस से, वो डायरेक्टली शेयर कर देगा दूसरे हेडफोन में। है ना बढ़िया चीज, एकदम कपल गोल्स हो सकते हैं। <laughs> आप थोड़ी सी बिल्ड एंड डिजाइन इसके dack की देख लेते हैं। यहाँ पे आपको व्हील मिल जाएगा जो इसका यहाँ पे सारी चीजों को कंट्रोल करता है, जैसे अभी वॉल्यूम अप डाउन हो रही है। और ये व्हील के साथ एक बटन भी है, बटन के बाद इसके अलग अलग फीचर्स यहाँ पे शुरू हो जाते हैं। ये इसका पूरा इंटरफेस है और एक हमारे यहाँ पे बैक बटन मिल जाता है। और ये प्योरली हमारा प्लास्टिक बिल्ड में है और अच्छा खासा बिल्ड है भाई इसका। एंड पीछे आपके पोर्ट्स मिल जाएंगे, लाइन इन लाइन आउट, यहाँ पे डीसी पोर्ट मिल जाएगा। ये चार्जर जिसके अंदर से अडाप्टर निकला था ना उसके लिए है, बट इसकी जरूरत नहीं पड़ती, डायरेक्टली usp से पावर ले लेता है। और यहाँ पे ऑप्टिकल इन और ऑप्टिकल आउट पोर्ट भी है। कंपैटिबिलिटी वाइड है भाई साहब, इस हेडफोन को आप किसी भी प्लेटफॉर्म पे चला सकते हो, हमारे एक्सबॉक्स भैया को छोड़ के। वो कहते हैं मैं नहीं चलूंगा किसी के अंदर भी, मेरे अलग लेवल है। एक्सबॉक्स का हमेशा से वही सीन रहता है, उसके अंदर अपने सर्टिफाइड हेडफोन्स ही चलते हैं, वो ना usp कुछ सपोर्ट करता है ना उसके अंदर bluetooth कनेक्टिविटी है, कुछ नहीं है। एक्सबॉक्स वालों बाय। अब जब इतने महंगे हेडफोन है तो की फीचर्स यानी कि जो स्पेसिफिकेशन है उसमें बहुत कुछ है बोलने के लिए। इसके अंदर हमारे को 40 mm के नियोडीमियम ड्राइवर्स मिल जाते हैं और साउंड क्वालिटी के बारे में थोड़ा भी आगे बताऊंगा। और इस हेडफोन्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो मिनिमम 10 हर्ट्ज से लेके 40,000 हर्ट्ज तक की है। और यही एक महंगा होने का रीजन भी है कि इतनी तगड़ी फ्रीक्वेंसी के साथ आता है। जो नॉर्मली हमारे बजट gaming headphones आते हैं उनकी 20,000 हर्ट्ज तक की होती है, यानी कि 20 किलो हर्ट्ज तक की, इसके अंदर 40,000 है, जिसकी वजह से जो डिटेलिंग है, जो आपके लेफ्ट एंड राइट्स है, स्टीरियो सेपरेशन है, जो गेम के अंदर माइनर माइनर चीजें है ना, वो एक्सपीरियंस करके पता चलती है। एंड जब मैंने इसको एक्सपीरियंस किया तो लगा हाँ भाई महंगा है तो कुछ तो है। और ये हेडफोन्स हमारा 32 ओम इंपिडेंस के साथ आता है। ये 32 ओम वाला पॉइंट ना म्यूजिक प्रोडक्शन वाले समझ पाए होंगे, बस समझ गए ना आप, ये ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, बढ़िया हेडफोन, बस इतना ही कहना था। <laughs> ज्यादा समझना तो साउंड इंजीनियरिंग करो जाओ। एंड यहाँ पे हमारे को रिट्रैक्टेबल बूम माइक्रोफोन मिल जाता है।
और ये कुछ ऐसा इसका माइक्रोफोन टेस्ट है, वायरलेसली रिकॉर्ड कर रहा है और कनेक्टेड है ये dack के थ्रू मेरे सिस्टम के साथ। कुछ ऐसी माइक की क्वालिटी ये प्रोड्यूस करेगा।
बताना कैसी लगी? पैंतीस हज़ार के हिसाब से जज करना भाई साहब। <laughs> अच्छी बुरी लिख दो, देखी जाएगी। एंड यस इसका जो माइक्रोफोन है वो नॉइस कैंसिलेशन के साथ आता है। आसपास कोई भी आवाज़ हो ये नहीं कैप्चर करता। फॉर एग्ज़ाम्पल अभी मेरे घर में कुत्ता भौंक रहा है, आ रही है आवाज़ आपको? कुत्ते ने भौंकना बंद कर दिया।
अब थोड़ी सी wireless कनेक्टिविटी की बात कर लेते हैं। जो हमारी dack है ये 2.4 गीगाहर्ट्ज wireless कनेक्शन के साथ आती है और जो हमारे हेडफोन का bluetooth वर्जन है वो 4.1 है। एंड ये 4.1 इसलिए क्योंकि हेडफोन थोड़ा पुराना है बट बहुत ज्यादा अवार्डेड हेडफोन है। इसके डब्बे पे आप देख सकते हो दुनिया भर के अवार्ड मिल रखे हैं इसको। बट bluetooth वर्जन का ऐसा कोई सीन नहीं है, फोन से कनेक्ट करके म्यूजिक एंड मल्टीमीडिया के लिए यूज करना कोई दिक्कत नहीं है। और सिर्फ म्यूजिक और मल्टीमीडिया नहीं, फोन पे मैंने गेमिंग भी करके देखी, इसके अंदर भाई बहुत सही एक्सपीरियंस मिला। लेटेंसी कहीं मेंशन तो नहीं है बट ओवरऑल जो गेमिंग का एक्सपीरियंस रहा ना वो बिल्कुल एकदम बढ़िया रहा। कोई भी लेटेंसी नहीं है, लेफ्ट एंड राइट तो ऑब्वियसली बढ़िया है। अब जो dack के थ्रू चलता है ऑब्वियसली उसमें तो लेटेंसी होने नहीं वाली, बट स्मार्टफोन में bluetooth के थ्रू चलता है तो भी इसमें कोई लेटेंसी नहीं होती। वैसे मैंने लेटेंसी टेस्ट किया है, एक बार आप वो भी देख लो। और बात आती है bluetooth प्रोफाइल्स की, तो ए टू डी पी प्रोफाइल आपको इसके अंदर मिल जाएगी जो बेसिकली विंडोज रियलटेक के लिए यूज होती है, और H S P Bluetooth profile मिल जाती है जिसके थ्रू आप वॉल्यूम एडजस्ट करते हो अपने हेडफोन के ऊपर तो आपके सामने वाले डिवाइस में भी चेंज होगी। फॉर एग्जांपल फोन से कनेक्टेड है, हेडफोन से आवाज कम ज्यादा करोगे तो फोन में भी कम ज्यादा होगी। पहली बार प्रोफाइल डिटेल में समझा रहा हूँ। बात आती है बैटरी बैकअप की, तो बैटरी बैकअप की कोई टेंशन नहीं है। इसकी जो बैटरी है वो एक बार फुल चार्ज होकर दस घंटे का बैकअप देती है। मैं ढंग से तो चेक नहीं कर पाया, हाँ सात आठ घंटे का मान सकते हो बैकअप मिल जाएगा। और जो एक बैटरी इसके अंदर होगी डेफिनेटली वो यूज हो रही है और दूसरी आपकी dack में चार्ज हो रही होती है, तो डेफिनेटली एक डाउन होगी दूसरी उठा के उसमें डाल लो, तो इन्फानाइट लूप पे चलता रहेगा। वैसे टोटल ट्वेंटी आवर्स का बैकअप है दोनों बैटरी से मिला के। एंड कनेक्शन के लिए कोई सीन नहीं है भाई, जैसे dack आपको PC में कनेक्ट करनी है, इधर आपको हेडफोन कनेक्ट करना है एंड ये ऑटोमेटिकली dack से कनेक्ट हो जाता है और dack आपके सिस्टम में as a sound device detect हो जाती है। और वहीं पे आप bluetooth मोड पे भी अगर शिफ्ट करते हो तो dack और bluetooth मोड साइमल्टेनियसली चलता रहता है। अब आपको थोड़ा सा dack का इंटरफेस दिखाता हूँ, कुछ ऐसा है, थोड़ा सा फ्लिकर आ रहा होगा, इग्नोर कर देना। यहाँ पे हमारे को साउंड वगैरह मिल जाएगी जो हम इससे कम ज्यादा कर सकते हैं, और ये हमारा बैक का बटन है। और ये जो dack की स्क्रीन है ना ओलेड वाली है, तो जो रियल लाइफ में जैसे हम देखते हैं तो थोड़ा बढ़िया सा फील देती है। और यहाँ पे हमारे को ऑडियो ऑप्शन मिल जाता है मेन मेन्यू में, जहाँ पे चैट मिक्स मिल जाएगा, इक्वलाइजर मिल जाता है जिसमें डिफरेंट डिफरेंट मोड्स हैं हमारे यहाँ पे चेंज कर सकते हैं हम हेडफोन के। और यहाँ पे चैट मिक्स ऑप्शन मिल जाता है कि आपको गेमिंग पे ज्यादा फोकस्ड रहना है या फिर लोगों की चैट पे फोकस्ड रहना है, वो भी हम यहाँ पे सेट कर सकते हैं। Then यहाँ पे सराउंड साउंड का ऑप्शन मिल जाएगा जिससे हमारा काफी इमर्सिव हो जाता है एक्सपीरियंस। ये ऑन पे ज्यादा मजा आ रहा था मुझे गेमिंग करने पे। Then हमारे को साइड टोन का ऑप्शन मिल जाता है, ये बहुत सही फीचर है। यहाँ पे टेन लेवल्स की मिल जाती है जीरो टू नाइन। इसके थ्रू क्या है कि साइड टोन को अगर आप ऑन करते हो तो माइक के थ्रू आपको हेडफोन में आवाज आएगी, लाइक बाहर कोई कुछ बोल रहा है तो आप साइड टोन को इंक्रीज करो तो बाहर की आवाज आप सुन सकते हो। जैसे ट्रांसपेरेंसी मोड होता है ना, वैसा कुछ सीन है हेडफोन में सुनने के लिए बाहर की आवाज है। Then यहाँ पे bluetooth वॉल्यूम का सेपरेट ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे आप सोर्सेज चेंज कर सकते हो मेन मेन्यू में जाके, आपको PC aux, PS4, PS5 के लिए करना हो। और ये PS5 का ऑप्शन पहले नहीं आ रहा था, हमने अभी इसका फर्मवेयर अपग्रेड किया तो PS5 का ऑप्शन भी आने लग गया। Then यहाँ पे ऑप्शंस मिल जाते हैं, ऑप्शंस के अंदर आपको ब्राइटनेस मिल जाएगी, यहाँ पे आपको ब्राइटनेस कम ज्यादा करनी हो अपने dack की वो भी यहाँ से कर सकते हैं। Then headset के ऑप्शन मिल जाएंगे यहाँ पे, और बीप वगैरह, पेयरिंग वगैरह, बाकी बेसिक फीचर्स है जैसे नॉर्मली एक सिस्टम के अंदर मिलते हैं। और हेडफोन्स के अंदर हमारे को स्टैंड बाय मोड मिलता है, जैसे हम मान लो यूज नहीं कर रहे, गेम वेम बंद हो गया, सब कुछ ऐसे एकदम बिल्कुल खाली पड़ा है, तो हेडफोन्स अपने आप ऑफ हो जाएंगे, है नहीं बढ़िया चीज। और जिसकी माइक की एलईडी है वो म्यूट अनम्यूट से कुछ ऐसा इंडिकेशन देती है। अभी रेड है तो म्यूट हो रखी है और इसको अनम्यूट करेंगे तो ये बंद हो जाएगी। और इसके dack के थ्रू हम इसकी ब्राइटनेस भी चेंज कर सकते हैं माइक की एलईडी की। मान लो कैसी कंडीशन में आप यूज कर रहे हो तो ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हो आप। और बेस्ट पार्ट पता है क्या है, इसके अंदर हेडफोन्स की बैटरी भी दिखाता है और यहाँ पे आपकी जो बैटरी चार्ज हो रही है उसका कितना लेवल है वो दोनों यहाँ पे दिखाएगा। और सबसे बेस्ट चीज पता है क्या है, जो हमारा ये वॉल्यूम वाला व्हील है इसके थ्रू हम dack को कंट्रोल कर सकते हैं। जैसे वॉल्यूम अप डाउन होगी हमारी यहाँ से, ये तो नॉर्मली हो जाएगी। उसके बाद इसको प्रेस करेंगे एज अ बटन तो चैट मिक्स ऑप्शन मिल जाएगा। फिर दोबारा प्रेस करेंगे तो आपको यहाँ पे डिफरेंट डिफरेंट इक्वलाइजर मोड्स खुल जाएंगे। फिर यहाँ पे फिर से प्रेस करते हैं तो यहाँ पे आपके सोर्सेज आ जाते हैं और यहाँ पे हमारा फिर से वॉल्यूम आ गया। तो ऑन the go जो फीचर्स हमारे को यूज करने वाले होते हैं वो हम यहाँ से कर सकते हैं। एक जो हमारा साइड टोन वाला फीचर था ना वो मैं चाहता था वो भी यहाँ से हम कंट्रोल कर पाए। लाइक एक बटन दबाए, हाँ भाई साहब क्या कहना है, कुछ नहीं, बस गेम खेल लो। ये हेडफोन हमारे DTS:X वर्जन 2 और डॉल्बी ऑडियो के सपोर्ट के साथ आते हैं। जो हमारे सस्ते हेडफोन्स में वर्चुअल सराउंड साउंड आती है ना, वो नहीं, एक्चुअल 7.1 सराउंड साउंड है। और जो सराउंड वाला ऑप्शन हम dack के थ्रू ऑन करेंगे उसके बाद जो एक्सपीरियंस मिलता है, मैंने डॉल्बी की एक वीडियो एक्सपीरियंस करी थी यूट्यूब पे, उसमें जो भाई मजा आया था, मतलब ऐसा लग रहा था थिएटर में बैठा हूं मैं सच में। जो एक्चुअल 7.1 सराउंड साउंड है ना, मुझे इस हेडफोन से पता लगा। एंड यस, इतना महंगा हेडफोन है भाई साहब, तो software सपोर्ट भी तो मिलेगा। यहाँ पे SteelSeries इंजन करके एक software आता है और मैं नहीं बोलने वाला, लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। खरीदोगे क्या तुम इसे? <laughs> अब पहली बात ये मिल भी नहीं रहा, अमेज़न पे मैंने ऑर्डर किया था, उस दिन के बाद से अब तक ये आउट ऑफ स्टॉक ही है। ऐसा लग रहा है लास्ट पीस मैंने खरीद लिया।
कोई सेंस है इस बात की?
और यहाँ पे हमारे को हेडफोन्स अपने कनेक्ट हुए दिख जाएंगे और जैसे आप इस पर टैप करते हो तो कुछ ऐसी सेटिंग्स खुल जाएंगी। यहाँ पे सबसे पहले ऑडियो का टैब है, ऑडियो के अंदर इक्वलाइजर मिल जाता है आपको और यहाँ पे कुछ थोड़ी बहुत सेटिंग्स आती है, उसके लिए एक और software लगता है, वो यहाँ से हम इंस्टॉल कर सकते हैं। सेटिंग आपको दिखी होगी वैसे। और नीचे इक्वलाइजर मोड मिल जाएंगे जो वैसे हम इसके dack से भी चेंज कर सकते हैं। नीचे वॉल्यूम लिमिटर आ जाता है एक, देन यहाँ पे मेन सेटिंग्स मिल जाएंगी। यहाँ पे हेडसेट ऑन ऑफ करना हो, कितनी देर में बंद चाहिए वो यहाँ पे सेटअप कर सकते हो। Bluetooth मोड यहाँ पे मिल जाएगा और यहाँ पे Bluetooth का ऑटो स्टार्टअप वाले ऑप्शन मिल जाते हैं। फोन आएगा तो ऑटो म्यूट ऑडियो का भी ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे। देन यहाँ सिंक सेटिंग मिल जाएगी, यहाँ पे dack का टाइम आउट मिल जाएगा, देन स्क्रीन सेवर आप लगा सकते हो dack के ऊपर। और भी यहाँ छोटे मोटे ऑप्शंस हैं जो आप देख सकते हो। और बाकी यहाँ पे नीचे अपनी कस्टम कॉन्फ़िगरेशन भी बना सकते हैं, जैसे कोई भी कॉन्फ़िगरेशन बना के उसके ऊपर यहाँ पे सारी सेटिंग्स चेंज कर दो तो डिफरेंट गेम के हिसाब से अपनी सेटिंग बन जाएगी। तो ये तो पूरी भारी बातचीत, फुल फीचर्स फीचर्स की बातचीत होगी। अब मैं आपसे गेमिंग एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ। मैंने इसको सारे डिवाइसेस पे चला के देखा, स्मार्टफोन पे भी, पीसी पे भी, PS5 पे भी। सबसे पहले बड़ी बड़ी बातचीत कर लेते हैं, लाइक विंडोज, PS4, PS5। एक तरफा गेमिंग एक्सपीरियंस। गेमिंग के मामले में अगर आप ई स्पोर्ट्स के लिए, मतलब आपको क्यों बता रहा हूं मैं, इतना महंगा लेगा कौन?
Emotional damage.
तो सबसे पहले ई स्पोर्ट्स का एक्सपीरियंस शेयर करता हूं। मैंने वॉर जोन खेल के देखा था। वॉर जोन में जितने साउंड इफेक्ट्स होते हैं ना, वो सबसे बेस्ट है हेडफोन की टेस्टिंग करने के लिए। And seriously gaming experience was तगड़ा, बहुत तगड़ा, मतलब मजा आ गया था गेम खेल के। अब चाहे स्टोरी मोड खेल लो या ई स्पोर्ट्स खेल लो, कुछ भी है, तो गेमिंग के मामले में मतलब मैं क्या बताऊं, 35,000 रुपीज अगर खर्चे जाएंगे तो मजा तो आएगा डेफिनेटली। और वहीं पे बात आती है म्यूजिक एक्सपीरियंस की, तो सराउंड साउंड मिल जाएगा, डॉल्बी ऑडियो का सपोर्ट है, इक्वलाइजर मोड्स हैं, डिफरेंट डिफरेंट कस्टम प्रोफाइल्स आप बना सकते हो इक्वलाइजर में, एंड उसके हिसाब से अपना एक्सपीरियंस आप एनहांस कर सकते हो। फिर चाहे मूवी हो, म्यूजिक हो, फुल कस्टमाइजेशन मिलती है इसके अंदर। एंड बस यहीं पे मैं कहूंगा भाई देखो 35,000 का हेडफोन है। और बात आती है कंक्लूजन की, शर्म तो नहीं आ रही सुनते हुए कंक्लूजन? मैं अगर कह भी दूंगा लेने के लिए, तुम में से कितने लोग ले लोगे इसे? और अभी तो अवेलेबल भी नहीं है, और हो सकता है इसका कोई अपग्रेड ही आएगा, क्योंकि बहुत पहले, लाइक 2 साल पहले लॉन्च हुआ था SteelSeries की तरफ से। तो लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में।
क्लिक करके देख लेना बस। <laughs> आज की वीडियो के लिए इतना था, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, अब तक के लिए बाय।